जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कास्ट रिजर्वेशन यानी आरक्षण के बारे में। क्या दोस्तों आपको पता है कि हमारे देश में कितने परसेंट लोगों को आरक्षण मिलता है? अगर आप 20 और 30 परसेंट सोच रहे हैं तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं, क्योंकि हमारे देश में 70 परसेंट, अप्रॉक्स 70 परसेंट लोगों को आरक्षण यानी रिजर्वेशन मिलता है। अब आप समझ सकते हैं कि अगर किसी जॉब के लिए 100 वैकेंसीज निकलती है तो उनमें से 70 सीट पहले से ही रिजर्व होती है कि ये जो सीट है 70 सीट है वो रिजर्वेशन कास्ट को जाएगा और बाकी जो 30 है वो अनरिजर्व कास्ट को जाएगा, जिनमें बेसिकली जनरल कास्ट आते हैं। अब दोस्तों ये इसी वजह से काफी ज्यादा विवाद हुआ है, हमारे देश में बहुत सारे प्रोटेस्ट हुए हैं। तो ये जो रिजर्वेशन है इसके खिलाफ बहुत सारे प्रोटेस्ट हुए हैं। तो दोस्तों इससे पहले हम कास्ट रिजर्वेशन के बारे में और कुछ जाने, आपको बताते हैं कि कास्ट रिजर्वेशन की हिस्ट्री क्या है, क्यों आरक्षण दिया जाता है। तो दोस्तों आपको पता ही होगा कि हिंदुइज्म में 4 कास्ट होते हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। और ये जो शूद्र होते हैं इन्हें लोअर कास्ट कहा जाता है, जिसमें एस सी, एस टी और ओबीसी आते हैं। अब दोस्तों शूद्र में जो होता था एंशिएंट टाइम की अगर हम बात करें तो इन शूद्र के साथ काफी ज्यादा गलत व्यवहार होता था और इन्हें एज अ नौकर ट्रीट किया जाता था, एज अ स्लेव ट्रीट किया जाता था। और, और ये राजा के यहाँ मजबूरन नौकरी करते थे, नौकर का काम करते थे और झाड़ू पोछा करते थे, ऐसा इनको काम दिया जाता था। और इन्हें पढ़ने की बिल्कुल इजाजत नहीं थी, क्योंकि मनुस्मृति जो पहले बहुत ज्यादा पालन किया जाता था इस बुक का, इसमें ये लिखा है कि जो पढ़ाई है वो सिर्फ ब्राह्मण्स को मिलनी चाहिए, क्षत्रिय को मिलनी चाहिए, लेकिन शूद्र के लिए पढ़ाई नहीं है, इसलिए शूद्र लोगों को पढ़ाई नहीं करने दिया जाता था। और पहले इन्हें अछूत देखा जाता था, कोई भी ब्राह्मण और क्षत्रिय शूद्र को छूता नहीं था, टच नहीं करता था। यहाँ पे आप ये फोटो में देख सकते हैं किस तरह यहाँ पे एक औरत एक औरत को पानी पिला रही है। यहाँ पे देख सकते हैं अनटचेबिलिटी का फोटो दिखाया गया है कि पानी भी ऊपर से पिलाया जा रहा है, उन्हें ग्लास भी नहीं दिया जा रहा है। तो पहले इतना ज्यादा माहौल खराब था। ये बहुत दिनों तक चला। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के साथ भी यही हुआ, क्योंकि doctor Bhimrao Ambedkar lower caste के थे तो इन्हें भी पढ़ने की इजाजत नहीं दी गई और इन्हें पढ़ने का बहुत ज्यादा मन था, इसलिए इन्होंने ये डिसाइड किया कि ये इंडिया में नहीं पढ़ेंगे और ये लंदन जाके पढ़ेंगे, क्योंकि इंडिया में इन्हें कोई पढ़ने नहीं देगा और इनका काफी ज्यादा मजाक उड़ाएगा क्योंकि ये लोअर कास्ट के थे। ऐसे में ये लंदन जाके पढ़ाई किया और जब वापस इंडिया आए तो ये बहुत बड़े लीडर उभर के आए और इन्होंने ये सोचा कि क्यों ना अपने कास्ट के लिए कुछ किया जाए। इसलिए जब ये कॉन्स्टिट्यूशन लिख रहे थे, आपको पता ही होगा कि इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने लिखा है, तो इन्होंने लिख दिया कि जो लोअर कास्ट होंगे उनके लिए एजुकेशन कंपलसरी है। भाई ये तो बड़ी अच्छी बात आपने कर दी कि सभी को एजुकेशन मिलना चाहिए, राइट्स टू एजुकेशन है। लेकिन बाद में ये ये भी लिख गए कि इन्हें रिजर्वेशन, कास्ट रिजर्वेशन मिलेगा, कुछ आरक्षण भी इन्हें दिए जाएंगे, क्योंकि उस समय इनकी हालत काफी ज्यादा खराब थी। <clears throat> लेकिन दोस्तों आज का समय अगर हम देखें तो आज ये जो शूद्र हैं दोस्तों, उस समय के लिए कास्ट रिजर्वेशन बहुत ही अच्छा था क्योंकि ये लोअर कास्ट को अपलिफ्ट करता है। लेकिन आज के समय ये जो रिजर्वेशन है ये काफी ज्यादा खराब है क्योंकि आज के समय कोई लोअर कास्ट और अपर कास्ट का भेदभाव नहीं है, कास्ट डिस्क्रिमिनेशन इंडिया में नहीं है, तो फिर ये रिजर्वेशन क्यों? आज जो सभी कास्ट हैं वो पूरे समानता के साथ स्टडी करते हैं, सभी कास्ट को अलाउ है एजुकेशन करना। कितने ज्यादा लोअर कास्ट हैं वो बहुत ज्यादा अमीर होते हैं जनरल कास्ट से और उन्हें रिजर्वेशन का फायदा मिल जाता है, जिसकी वजह से जो गरीब जनरल कास्ट होते हैं उन्हें बहुत ज्यादा नुकसान हो जाता है। तो इसके ऊपर काफी ज्यादा प्रोटेस्ट किए गए हैं। तो हमने आपको वीडियो, लेकिन इसके ऊपर ज्यादा कार्रवाई नहीं किया जाता है। तो क्योंकि दोस्तों आपको हमने वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दिया कि इंडिया में 70 अप्रॉक्स 70% जो कोटा है वो रिजर्व कोटा है। यहाँ पे आप ये ग्राफ में देख सकते हैं कि 4.5% जो रिजर्वेशन है वो मिलता है मुस्लिम, सिख, क्रिश्चियन को, 7.5% एसटी को मिलता है, एससी को मिलता है 15%, ओबीसी को मिलता है 27%, ईडब्ल्यूसी को मिलता है 10% और 36 जो परसेंट होता है अनरिजर्व कोटा है जिसमें जनरल कास्ट आते हैं, यानी 36% लोगों को कोई रिजर्वेशन नहीं मिलता और बाकी 64% जो अप्रॉक्स होता है 70%, ये 2011 का आंकड़ा है, उस 64% को यहाँ पे आरक्षण दिया जाता है। तो यहाँ पे काफी ज्यादा गलत बात है क्योंकि ये इक्वालिटी को नहीं दर्शा रहा है। तो दोस्तों इसके खिलाफ बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट किए गए हैं, सरकार से गुहार लगाई गई है कि कृपया करके हमारी सुन लीजिए। जनरल कास्ट ने काफी ज्यादा अपील की है गवर्नमेंट से कि हमारी सुन लीजिए और ये आरक्षण को खत्म कर दीजिए क्योंकि इस समय हमें आरक्षण की जरूरत नहीं है। लेकिन सरकार ने कास्ट रिजर्वेशन को एक पॉलिटिकल मुद्दा बना दिया है, इसके वजह से उन्हें काफी ज्यादा वोट मिलते हैं क्योंकि हमें पता है कि 70% के करीब जो इंडियन है उन्हें रिजर्वेशन मिला हुआ है। तो कोई भी पॉलिटिशियन इस रिजर्वेशन को हटाएगा तो ये 70% लोग नाराज हो जाएंगे, इसीलिए ये आरक्षण को हटाया नहीं जा रहा है, जो काफी गलत बात है। ये जो कास्ट रिजर्वेशन है ये पॉलिटिकल मुद्दा है और ये इलेक्शन के समय काफी काम आता है कि जो पॉलिटिशियन है वो अनाउंस करते हैं कि हम आपको 60% रिजर्वेशन देंगे, 70% रिजर्वेशन देंगे, जिसकी वजह से ये जो 70% जनता है भारत की वो उस पॉलिटिशियन को चूज करता है जो ज्यादा रिजर्वेशन देता है। तो इसलिए जो सरकार बनती है वो ज्यादा रिजर्वेशन को फोकस करती है, ज्यादा ऊपर रिजर्वेशन को बढ़ाना चाहती है और जनरल कास्ट का कोई नहीं सुनता क्योंकि इनको रिजर्वेशन नहीं मिलता और ये काफी कम है। और दोस्तों कास्ट रिजर्वेशन की पॉपुलैरिटी इतनी ज्यादा है कि जो जाट लोग हैं उन्होंने काफी ज्यादा प्रोटेस्ट कर दिया है। आपने सुना होगा कि जाट लोग जो हैं वो आरक्षण आंदोलन कर रहे हैं, वो चाहते हैं कि उन्हें भी आरक्षण मिले।
तो दोस्तों इसी आंदोलन की वजह से ये ट्रेन रोक ले रहे हैं, ये बस रोक ले रहे हैं और इन्हें भी रिजर्वेशन चाहिए। अब सब बहती गंगा में हाथ धोना चाहता है तो ये भी रिजर्वेशन से क्यों पीछे रहे। इसीलिए जो ये रोहतक है उस शहर में काफी ज्यादा प्रोटेस्ट किए गए जिसमें 34,000 करोड़ रुपए के प्रॉपर्टी को डैमेज किया गया और 30 लोगों की जान भी चले गई। क्यों? क्योंकि उन्हें आरक्षण चाहिए थे, उन्हें रिजर्वेशन चाहिए था। तो रिजर्वेशन की पॉपुलैरिटी हमारे देश में बहुत ज्यादा इंक्रीज हो चुकी है और इलेक्शन और इलेक्शन भी इसी नाम पे लड़े जा रहे हैं कि अगर आप रिजर्वेशन बढ़ाएंगे तो हम आपको वोट देंगे। इसीलिए सारे पॉलिटिशियन रिजर्वेशन के पीछे पड़ गए हैं और ये मुद्दा हर इलेक्शन में जरूर उठता है। आज बिहार इलेक्शन में भी ये मुद्दा उठा है। तो दोस्तों ये रिजर्वेशन मेरे हिसाब से इंडिया से जल्दी जाएगा नहीं और यहाँ पे जो गलत हो रहा है वो इस समय हो रहा है जनरल कास्ट के साथ, और ये गलत मुझे नहीं लगता कि खत्म होगा। और यही सबसे कड़वी सच्चाई है हमारे देश की, क्योंकि यहाँ पे पॉलिटिशियन वही करते हैं जहाँ पे ज्यादा जनता जाती है। तो यहाँ पे रिजर्वेशन सभी को चाहिए। अगर रिजर्वेशन खत्म हो जाता है तो, तो फिर उन्हें वोट कैसे मिलेगा। लेकिन दोस्तों करना सरकार को ये चाहिए कि रिजर्वेशन को पूरी तरह खत्म कर दे, क्योंकि इक्वालिटी चाहिए हमें अपने सोसाइटी में। इस रिजर्वेशन को खत्म कर दे और टैलेंटेड लोग को ही जॉब मिले। ये रिजर्वेशन से फालतू में ग-, ऐसे लोग को जॉब ना मिल जाए जो हमें बाद में जाके हमारे देश को काफी ज्यादा खराब कर दे। वो जॉब के हकदार नहीं होते, लेकिन रिजर्वेशन की वजह से उन्हें जॉब मिल जाता है। इसलिए ऐसे लोग जॉब ना पाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा और टैलेंटेड लोगों को ही जॉब मिले। और मेरे हिसाब से रिजर्वेशन उन्हें ही मिलना चाहिए जिनकी इकोनॉमिक कंडीशन काफ़ी ज़्यादा खराब है, जिनके पास ज़्यादा पैसे नहीं है, पढ़ाई करने के लिए ज़्यादा ट्यूशन नहीं कर पाते, अच्छे स्कूल में नहीं पढ़ पाते, उन्हें अगर रिजर्वेशन मिलता है थोड़ा तो समझ में भी आता है। लेकिन ये जो कास्ट रिजर्वेशन है इसे पूरी तरह अवॉइड करना चाहिए, तभी जाके हमारे देश का भला होगा। लेकिन इस वीडियो में आपको ये पता चल ही गया होगा कि किस तरह सरकार जो है इसे पॉलिटिकल इशू बना चुकी है और इसे आसानी से हटा पाना ये काफी मुश्किल होगा। तो दोस्तों ये था एंड ऑफ दिस वीडियो. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमें प्लीज सपोर्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। और हाँ, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि ये इन्फॉर्मेशन सभी तक पहुंचे। दोस्तों अपना बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।